दोस्तों, क्या आपने कभी ऐसे इंसान को देखा है जो आसमान में बादल छाए होने पर भी सूरज की रोशनी देखने की उम्मीद रखता है? क्या आप कभी ऐसे इंसान से मिले हैं जो अपनी लाइफ के डिफ़िकल्ट फ़ेज़ में भी हंसकर बातें करता हो? आपका जवाब चाहे जो हो, लेकिन आपको बता दूँ, इम्पॉसिबल में भी I am possible ढूँढने वाले लोग येलो कलर जोन में आते हैं। अगर आप ऐसे लोगों के बीच रह रहे हैं तो यकीन मानिए आप बहुत ही लकी हैं। येलो कलर जोन वाले लोग किसी भी पार्टी की जान होते हैं। उनकी कुछ मिनटों की प्रेजेंस से ही ऐसा लगने लगता है जैसे वो सबके चेहरों पर आने वाली हँसी का कारण है। वो ग्लूमी और डेड एटमॉस्फेयर भी लाइफ बनाने की एबिलिटी रखते हैं। वेल येलो कलर जोन वाले लोगों को पहचानना बहुत ही आसान है, क्योंकि ऐसे लोग बहुत ही ज़्यादा टॉकेटिव होते हैं और कुछ ना कुछ बोलते ही रहते हैं। ऐसे लोग सवाल पूछने की बजाय उसका जवाब देने में विश्वास रखते हैं। कई बार आपका सामना भी मेरी तरह कुछ ऐसे लोगों से ज़रूर हुआ होगा, जो चढ़ती गाड़ी में चढ़ जाते हैं। मतलब कि ऐसे लोगों को किसी ग्रुप में हो रही बातों के बारे में कुछ भी पता ना होने पर भी उसमें अपनी टांग अड़ाने की आदत होती है। अब ये आदत अच्छी होती है या बुरी, इसका फैसला आप ही ले सकते हैं, क्योंकि येलो कलर जोन वाले लोग बिना सिर पैर की बातें कर माहौल को चीयरफुल और एंटरटेनिंग बना देते हैं। येलो कलर जोन वाले लोग दूसरे कलर जोन वाले लोगों के कंपैरिजन में बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर होते हैं। ये ऐसे लोग होते हैं जो रोते हुए को हंसाना सिखाने वाली बात पर विश्वास रखते हैं। ऐसे लोगों की सबसे बड़ी खासियत ये होती है कि ये दूसरों का अटेंशन अपनी तरफ़ खींचने में एक्सपर्ट होते हैं। रेड कलर जोन वाले लोगों की तरह येलो कलर जोन वाले लोग क्विक डिसीज़न मेकर होते हैं, लेकिन उसके पीछे के लॉजिक पर ये विश्वास नहीं करते। ऐसे लोग सिर्फ़ एक ही बात पर विश्वास करते हैं और वो है दिल से जो डिसीज़न ले लिया, सो ले लिया। येलो कलर जोन वाले लोग टची पर्सन होते हैं, यानी कि इनको दूसरों की फीलिंग के साथ जुड़ना बहुत अच्छा लगता है। ऐसे लोगों का फोकस लोगों के साथ अपने रिलेशंस को स्ट्रॉन्ग करना होता है। इसी वजह से नए नए लोगों से मिलकर इनको जितनी खुशी होती है, उतनी खुशी किसी और कलर जोन के इंसान को नहीं होती है। और यही कारण है कि ये लोग हमेशा एंथुजियास्टिक होते हैं, खुश रहते हैं और दूसरों को हंसाते रहते हैं। अगर आपका कोई दोस्त किसी स्ट्रेंजर से भी बिना किसी संकोच और शर्म के बात कर लेता है तो आपके पास अपनी लाइफ का सबसे इम्पोर्टेंट एसेट है, क्योंकि येलो कलर जोन वाले इंसान के साथ दोस्ती रखने वाला इंसान कभी दुखी नहीं होता है। इसे थोड़ा सिंपल तरीके से समझाना हो तो ये समझ लीजिए दोस्तों, अगर आप किसी पार्टी में किसी स्ट्रेंजर से मिले और पहली ही मुलाकात में वो आपका दिल जीत ले गया तो यकीन माने आपकी मुलाकात किसी येलो कलर जोन वाले इंसान से हुई है। दोस्तों, जहाँ रेड कलर जोन वाले इंसान अपनी एनर्जी अपने काम में एक्सेलेंस लाने में लगा देते हैं, वहीं येलो कलर जोन वाले लोग अपनी एनर्जी उस काम को नए नए तरीकों से करने में लगाते हैं। ऐसे लोग दुनिया के सबसे ज़्यादा क्यूरियस इंसान होते हैं। अच्छा अब आप एक बात बताइए, फेसबुक में आपकी फ्रेंड लिस्ट में कितने लोग हैं? पचास, सौ, दो सौ या ये गिनती हज़ारों पर जाकर बंद होती है? ये सवाल मैं आपसे ऐसे ही नहीं पूछ रही हूँ। आपके सवाल के जवाब से ही पता चल जाएगा कि आप येलो कलर जोन वाले इंसान हो कि नहीं। ठीक है, आप मत बताइए। मेरी आगे की बात सुनकर आप खुद ही डिसाइड कर लेना कि आपका कलर जोन येलो है या नहीं। दोस्तों, येलो कलर जोन वाले लोग बड़ी आसानी से दोस्त बना लेते हैं। इनके फ़ोन के कांटेक्ट की लिस्ट में रिलेटिव से ज़्यादा दोस्तों के नंबर होते हैं। इनकी फेसबुक फ्रेंड लिस्ट भी बहुत अच्छी खासी तगड़ी होती है। ऐसे लोगों को सबकी खबर होती है और इनको ये भी पता होता है कि बाजू वाले शर्मा जी की बेटी का चक्कर किसके साथ चल रहा है। <laughs> जी हाँ, सही पहचाना। ये लोग अच्छे खबरी होते हैं। दोस्तों, कहीं आप येलो कलर जोन वालों की कैरेक्टरिस्टिक्स सुनकर बोर तो नहीं हो रहे हैं? अगर हो रहे हैं तो ये इस बात का सबूत है कि आप येलो कलर जोन से नहीं हैं, क्योंकि अगर होते तो आपके अंदर बच्चों वाली एनर्जी और वो एंथुसियाज्म ज़रूर होता। लेकिन कोई बात नहीं, रेड येलो ना सही, आप किसी और कलर जोन से रिलेटेड तो होंगे ही। अपनी टर्न आने का वेट कीजिए। लेकिन ये एपिसोड पूरा सुनिए, क्योंकि अगर आपका कोई दोस्त इसी कलर जोन में है और उससे अच्छी खासी दोस्ती निभाने के लिए आपको उसके बिहेवियर पैटर्न को समझना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, आपको एक बात बताऊँ, मुझे येलो कलर जोन वाले लोगों की एक बात बहुत अच्छी लगती है और वो ये है कि ऐसे लोग बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव एटीट्यूड वाले होते हैं। ये इतने ज़्यादा पॉजिटिव होते हैं कि इनको बारिश के मौसम में भी धूप निकलने की उम्मीद होती है। इनकी इसी खासियत की वजह से ये लोग प्रॉब्लम पर फोकस ना कर उसके सोल्यूशन पर फोकस करते हैं। ऐसे लोग किसी भी तरह से अपनी प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकाल ही लेते हैं। बड़े जुगाड़ू होते हैं ये लोग। आपको अगर कोई ऐसा जुगाड़ू दोस्त मिल जाए तो उसे छोड़ना मत, क्योंकि येलो कलर वाला दोस्त आपको कभी रोने नहीं देगा। भले ही वो खुद जी भर कर रो लेगा, लेकिन आपको हमेशा हंसाता ही रहेगा। दोस्तों, मैं ऐसे दावे के साथ इसलिए कह सकती हूँ क्योंकि इस booksummary को नरेट करने के बाद मैंने अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स को कलर जोन में डिवाइड करना शुरू किया, जिसमें मेरे कुछ दोस्त येलो कलर जोन वाले निकले। दोस्तों, ऑथर येलो कलर जोन वाले लोगों के बारे में बात करते हुए ये भी कहते हैं कि ऐसे लोग सेल्स और मार्केटिंग फ़ील्ड में काफ़ी सक्सेसफुल होते हैं, क्योंकि सेल्स और मार्केटिंग फ़ील्ड एक ऐसी फ़ील्ड है जहाँ काम करने वाले को सबसे ज़्यादा डीमोटिवेशन मिलता है। येलो कलर जोन वाले लोग बाय बॉर्न ही चेयरफुल होते हैं। ये डिफ़िकल्ट या एंग्री कस्टमर को बड़ी आसानी से हैंडल कर सकते हैं। इन लोगों की एक और खासियत ये भी होती है कि ये लोग काफ़ी अच्छे मोटिवेशनल लीडर और इन्फ्लुएंसर होते हैं। येलो कलर जोन वाले लोग सबसे ज़्यादा रिसोर्सफुल होते हैं। ये लोग वहाँ से भी प्रॉब्लम का सोल्यूशन ले आते हैं जिसके बारे में किसी ने सोचा तक नहीं होता है। येलो कलर जोन वाले लोग दूसरों के कंपैरिजन में ज़्यादा क्रिएटिव होते हैं। अगर आपको अपनी किसी बहुत पुरानी प्रॉब्लम को देखने के लिए नया प्रोस्पेक्टिव चाहिए तो वो प्रोस्पेक्टिव आपको येलो कलर जोन वाले इंसान से मिल जाएगा। यहाँ ऑथर के कहने का मतलब ये है कि अपनी फ्रेंड लिस्ट में एक आध येलो कलर जोन वाला फ्रेंड होने से पुरानी प्रॉब्लम्स ज़्यादा दिनों तक पेंडिंग लिस्ट में नहीं रह पाती हैं। उसे सॉल्यूशन के हाथों शहीद होना ही पड़ता है। दोस्तों, मैंने अभी कुछ देर पहले कहा था कि इस कलर जोन वाले लोग बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव और ऑप्टिमिस्टिक होते हैं। ये इतने ज़्यादा ऑप्टिमिस्टिक होते हैं कि ये हिमालय पर जाकर भी रेफ्रिजरेटर बेच सकते हैं। येलो कलर जोन का इंसान रेड कलर जोन के इंसान की तरह लाइफ में कभी भी हार नहीं मानता। लेकिन रेड और येलो जोन वाले इंसानों में प्रॉब्लम को सॉल्व करने का परसेप्शन बहुत ही अलग होता है। किसी प्रॉब्लम के बारे में डिस्कस करते हुए अगर रेड जोन वाला पर्सन ये पूछता कि अब क्या किया जा सकता है, वहीं येलो कलर जोन उस प्रॉब्लम को अलग ही एंगल से देखकर ये कहेगा कि इसे कौन करेगा। मतलब येलो कलर जोन वाला पर्सन ऑलरेडी प्रॉब्लम के सोल्यूशन के बारे में सोच चुका होता है और रेड कलर जोन वाले पर्सन से इस मामले में वो एक कदम आगे ही होता है। तो दोस्तों, येलो कलर जोन वाले लोगों के बारे में इतनी सारी बातें जानने के बाद अब आपका क्या कहना है? क्या आपको किसी ऐसे फ़ेमस इंसान के बारे में पता है जो येलो कलर जोन से हो? अपना जवाब हमें कमेंट पर ज़रूर बताइएगा, इंतज़ार रहेगा। दोस्तों, आप कमेंट्स और लाइक कीजिए, तब तक हम अपने अगले एपिसोड की तरफ़ बढ़ते हैं। तो बने रहिए कुकू एफएम के।